नमस्कार, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम BHU PET 2020 में जो भी क्वेश्चन Complex Analysis से पूछे गए थे उन सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने क्या डिस्कस किया है वो आप BHU PET 2020 के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। PET 2020 की बात करें तो Complex Analysis से टोटल 10 क्वेश्चन पूछे गए थे और जैसा कि आपको पता है टोटल क्वेश्चन के क्वेश्चन कितने आते हैं 120, राइट। 120 में से 10 क्वेश्चन पूछे गए थे, इसका मतलब 10 क्वेश्चन बोले तो आपके 30 मार्क्स। भाई साहब बहुत ज़्यादा वेटेज रखता है, तो इसको ध्यान से देखिए, राइट। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये जो अपना टेलीग्राम चैनल पे क्वेश्चन पेपर पड़ा है उसमें Que. No. 7 है। देखिए क्या बोल रहा है, if f of z equal to absolute value of sine z then for all z। For all z के लिए इनमें से कौन सा ट्रू होगा। देखिए मेरा फर्स्ट पॉपुलर मेथड क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लो ध्यान से, ध्यान से मतलब स्पीड से, but accuracy, speed with accuracy से क्वेश्चन पढ़ लो कि क्या गिवन है। ठीक है साहब, पढ़ लिया। फिर ऑप्शन पढ़ लो कि क्या क्या गिवन है। ये बोल रहा है f of z less than equal to m for some positive integer m, f of z less than equal to 10, f of z less, less than equal to 1। ये बोल रहा है f of z is unbounded. तो एक चीज़ तो आपको क्लियर पता लग गई, क्या पता लग गई, फॉर ऑल जेड की बात हो रही है। ये बोल रहा है एम से छोटा है, इस for some positive integer m, मतलब ये क्या बता रहा है, बाउंडेड बता रहा है। ये बोल रहा है जो भी होगा आइदर 10 और लेस देन 10, ये बोल रहा है आइदर 1 और लेस देन 1। This means ये बोल रहा है बाउंडेड होगा, ये भी बोल रहा है बाउंडेड होगा, ये भी बोल रहा है बाउंडेड होगा, ये का बोल रहा है अनबाउंडेड होगा, राइट। तो मामला कुछ गड़बड़ा, क्या करें, राइट। चलिए कुछ जुगाड़ लगाते हैं। ये देखो, हमने एक थ्योरम पढ़ी थी, इस लेवली थ्योरम, इसको थोड़ा काउंटर तरीके से प्रूव करेंगे, देखना इसको। लेवली थ्योरम क्या बोलती है, लेवली थ्योरम क्या बोलती है, अगर कोई फंक्शन, इंटायर फंक्शन, अगर अपने पास इंटायर फंक्शन है, इंटायर फंक्शन क्या होता है वो भी मैं बता दूंगा। इंटायर फंक्शन है वो क्या है, बाउंडेड है। कोई भी इंटायर फंक्शन है और बाउंडेड है तो वो क्या होगा, ये कंडीशन इंप्लाई करेगी कि, कि वो क्या है, कांस्टेंट है। This means अगर आपके पास कोई भी इंटायर फंक्शन है वो क्या है, बाउंडेड है, this means वो क्या होगा, कांस्टेंट। इंटायर फंक्शन से क्या मतलब है, entire function means no singularity, No singularity in finite complex plane, no singularity in finite complex plane. This means z equal to infinity पर हम कुछ भी नहीं कर सकते, may be in analytic may not be analytic, right. क्या होगा कि फाइनाइट कॉम्प्लेक्स प्लेन में एनालिटिक हो, अर्थात फाइनाइट कॉम्प्लेक्स प्लेन में उसकी कोई भी सिंगुलरिटी एग्जिस्ट न करे, वो इस प्रकार का फंक्शन क्या कहा जाता है आपका इंटायर फंक्शन, ठीक है। और बस आते हैं बाउंडेड भी हो तो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ये दोनों हो कांस्टेंट। अगर अगर कोई फंक्शन कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट नहीं है और इंटायर है, दिस मीन्स या तो क्या अनबाउंडेड होगा। अगर आपके पास कोई इंटायर फंक्शन गिवन है, इंटायर फंक्शन गिवन है और साथ में क्या है वो अगर आपके पास बाउंडेड है, साथ में क्या बाउंडेड तो कांस्टेंट होगा। लेकिन अगर कोई इंटायर फंक्शन है वो क्या है, कांस्टेंट नहीं है, अरे भाई अगर कांस्टेंट नहीं है, not constant implies either not entire और नॉट बाउंडेड। अरे भाई कांस्टेंट नहीं है तो या तो फंक्शन क्या है, इंटायर नहीं है, या क्या है, बाउंडेड नहीं है, अर्थात अनबाउंडेड है। चलो ठीक है, अपने वाले केस पर आते हैं। देखो ये फंक्शन है मोड ऑफ साइन जेड, ये देखो इंटायर फंक्शन भी है, इंटायर फंक्शन है ना, चलो इंटायर तो हो गया, क्या ये कांस्टेंट है क्या, क्या ये फॉर ऑल जेड के लिए कांस्टेंट है क्या, कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट नहीं है ना। दिस मीन्स ये इंटायर फंक्शन है, not constant, not constant but entire, तो ये बोल रहा आइदर नॉन नॉन इंटायर और क्या होगा, नॉट बाउंडेड। इंटायर तो है, ये तो नहीं हो सकता, दिस मीन्स क्या होगा अपना बाउंडेड नहीं होगा, ये क्या होगा अनबाउंडेड। तो कंप्यूटर जी को बोलो ऑप्शन सी को लॉक कर दिया जाए। अब देखो थोड़ा सा और तरीके से समझाने का कोशिश करता हूँ, हो सकता है आपको इसमें थोड़ा सा कुछ कंफ्यूजन हो। ये लियोविल थ्योरम देख लेना आप, लियोविल थ्योरम बोलता है इंटायर बाउंडेड कांस्टेंट। अगर इंटायर भी है कांस्टेंट भी है, कांस्टेंट नहीं है, इंटायर है कांस्टेंट नहीं है, दिस मीन्स ये कंडीशन फुलफिल नहीं होगी। आपके पास इंटायर हो, इंटायर हो और साथ में क्या हो, नॉट कांस्टेंट। अगर सपोज करो बाउंडेड हो गया, अगर सपोज कर लो ये बाउंडेड हो गया, क्या हो गया, बाउंडेड। मान लो ये क्या बाउंडेड है, इंटायर है, बाउंडेड है, तो क्या होना चाहिए, कांस्टेंट। लेकिन साहब कांस्टेंट तो नहीं है, इसका मतलब क्या है, बाउंडेड नहीं है, तो सिंपल सा है, क्या होगा, अनबाउंडेड। अब देखो इसमें गलती कहाँ होती है, गलती यहाँ होती है, इसको स्टूडेंट कॉम्प्लेक्स की तरह ट्रीट नहीं करते। कई बार क्या करते हैं, हम सिंपल से इसको मान लेते हैं एफ ऑफ जेड, हम इसको मान लेते हैं f of x equal to sine of x mod x for all x belongs to R, हम इस प्रकार से ट्रीट कर लेते हैं, राइट। तो सबको पूरी दुनिया जानती है ये तो क्या है, <laughs> लेस देन इक्वल टू वन है, राइट। तो स्टूडेंट क्या करते हैं, सिंपल सा या तो ये मान लेते हैं, या दूसरा क्या करते हैं कि साहब यहाँ वन दिया है, यहाँ टेन दिया है, तो जनरल तरीका क्या हो गया कि ये एम से छोटा होगा, ये एम के इक्वल होगा for some positive integer m. क्यों मान लेते हैं, अगर हम इसको रियल एनालिसिस के दृष्टि से देखें तो राइट, ये क्या होता है, लेस देन इक्वल टू वन, तो उसमें आप कन्फ्यूजन मत होइएगा। कॉम्प्लेक्स में थोड़ा मैटर अलग होता है और रियल में थोड़ा सा अलग होता है, तो इसको आप ध्यान से देखिएगा, इसमें गलती मत करिएगा। ये लियोविल थ्योरम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है, स्पेशली सी एस आर नेट के लिए। लियोविल थ्योरम अगर इंटायर है, बाउंडेड है तो कांस्टेंट होगा, अगर कांस्टेंट नहीं है और इंटायर है तो इसमें अनबाउंडेड है, राइट। अगर बाउंडेड भी है, बाउंडेड भी है और कांस्टेंट नहीं है, दिस मीन्स वो क्या होगा, इंटायर फंक्शन नहीं होगा, ठीक है ना। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the principal value of integral this, अपने को छोटा सा इंटीग्रल की होना है, इसका प्रिंसिपल वैल्यू, ये भी भाई साहब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखना क्या कह रहा है, देखना बात आती है किसकी, प्रिंसिपल वैल्यू की। तो थोड़ा तो पहले बताता हूँ कि सब प्रिंसिपल वैल्यू होता क्या है, राइट। चलिए अब देखो, हमने कोई फंक्शन लिया, यही ले लो चलो एक बार, f of x equal to one one upon x cube, interval ले लो माइनस टू से टू, कुछ भी ले लो, हमने ये ले लिया। अब देखो इसमें एक पॉइंट ऐसा आ रहा है जिसमें फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस नहीं है, कौन है, जीरो। इसमें function x equal to zero पर क्या है, कंटिन्यूस नहीं है, और वो पॉइंट क्या है, इस इंटरवल में लाई करता है जिस पर फंक्शन अपना डिफाइन किया है या अपने जिस पर फंक्शन का इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है। तो क्या करेंगे देखना, अगर हमारे को कोई भी फंक्शन गिवन है, जनरल तरीका तो ये है कि ए और बी इंटरवल पे कोई फंक्शन गिवन है, इसका इंटीग्रेशन डिफाइन है, राइट। लेकिन इसके भीतर एक पॉइंट सी पर, अगर एक पॉइंट सी मिल जाए अपने को कहाँ, ए बी के बीच में, या एक्स नोट मान लो, जिस पर फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है तो इसका इंटीग्रेशन किस प्रकार से डिफाइन करते हैं वो देखना। Integration a to b f of x d x equal to a to किस पॉइंट पर नहीं है, एक्स नॉट पे नहीं है, x naught minus epsilon one f of x d x, x naught plus epsilon two b f of x d x. ये था ए बी, इस पॉइंट पे डिफाइन नहीं था, कौन नहीं था, ये फंक्शन, तो इसका इंटीग्रेशन नहीं हो सकता था। तो हमने क्या किया, एक छोटा सा एप्सिलॉन इधर ले लिया, इस पर डिफाइन नहीं है या कंटिन्यूस नहीं है सॉरी, तो यहाँ क्या कर दिया, छोटा सा एप्सिलॉन ले लिया, इधर इधर ले लिया एप्सिलॉन टू, इधर ले लिया एप्सिलॉन वन। तो इधर तो क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक इंटीग्रेशन कर देंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक कर देंगे, zero minus epsilon one, zero plus epsilon one, फिर क्या करेंगे, epsilon one tends to zero कर देंगे, एप्सिलॉन टू टेंस टू जीरो कर देंगे, तो अपना काम बन जाएगा। तो उसको क्या लिख सकते हैं, limit epsilon one tends to zero, limit epsilon two tends to zero. ठीक है, ठीक है, यहाँ तक तो चलो कोई बात नहीं, डिफाइन हो गया। अब कई बार क्या होता है, अगर ये एप्सिलॉन वन और टू अगर इक्वल नहीं हो तो इसे डिफाइन नहीं होता है, ये जो इंटीग्रेशन है वो डिफाइन एग्जिस्ट नहीं करता है, राइट। तो इस जनरल केस में क्या करते हैं, जो एप्सिलॉन वन और एप्सिलॉन टू है, इनको जो भी छोटी क्वांटिटी है, ये एप्सिलॉन वन और एप्सिलॉन टू क्या है, एप्सिलॉन वन और एप्सिलॉन टू ये क्या है, पॉजिटिव बट बहुत स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी है, राइट। तो इसको हम दोनों को इक्वल मान सकते हैं। चलो हमने इक्वल मान लिया, तो limit epsilon tends to zero a two, जिस पॉइंट पर वो डिफाइन है किस पर, एक्स नॉट पे, x naught minus epsilon f of x d x, x naught plus epsilon b f of x d x, right. और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल वैल्यू, और क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल इंटीग्रल डिनोट करते हैं a to b f of x d x, principal value of integral. ठीक है, इसी को बोलते हैं किसको, इसको, इस प्रकार से इसको कैलकुलेट करते हैं। ये तो हो गया किसकी बात, जनरल वे की। अपने वाले पे आ जाओ, अपने वाले पे आ जाए, चलो हम भी सब कुछ ऐसा ही करेंगे। ये किस पे डिफाइन नहीं है, जीरो पे, तो यहाँ एक्स नॉट के स्थान पे अपना क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ये लो साहब जीरो कर दिया हमने, क्या कर दिया, जीरो। डायरेक्ट लिखता हूँ अब देखो, minus one to zero minus epsilon One by x cube d x plus zero plus epsilon to two d x by x cube, right. Integration कर दो, ये क्या आएगा, minus one by minus one by two x square, integration ये आ गया minus one to minus epsilon plus minus one to two x square epsilon to two. देखो माइनस बाहर ले लेता हूँ, ये माइनस बाहर ले लिया, यहाँ क्या आया one by two epsilon square minus one by two, यहाँ क्या आया one by two into two square minus one by two epsilon square, two epsilon square two epsilon square गया, ये कितना आया one by eight minus one by two, one by eight minus one by two, तो फोर से मल्टीप्लाई कर दो, minus three by eight minus minus three by eight, this is nothing but three by eight. तो कंप्यूटर जी को बोल दो where is three by eight, option A पर, इसको लॉक कर दो। सिंपल सा है, कुछ नहीं करना। क्या हुआ, कुछ भी दे दे आपको, जिस पॉइंट पर फंक्शन डिफाइन सॉरी कंटिन्यूस नहीं है उसको पॉइंट पर थोड़ा ब्रेक कर लो इस टाइप से, राइट। और हमने क्या किया, कुछ भी नहीं किया, सिंपल सा है, एप्सिलॉन को जीरो पर ले गए, राइट, एप्सिलॉन तो कटे गया, जीरो की जरूरत ही नहीं पड़ी <laughs> ठीक है ना। इस प्रकार से देखो सिंपल सा अपना कैलकुलेशन हो गया। आप हमें बताओगे कमेंट करके when minus one to one या minus a to a, minus a to a या minus a to plus a, a greater than zero, इसके लिए इस इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होगी। मैं आपको एक ऑप्शन और बढ़ा देता हूँ, जीरो माइनस वन प्लस वन। आपके पास आप बहुत सारे ऑप्शन हो गए, जीरो होगा, half, minus half, one, minus one, minus three by eight, plus three by eight. कब, जब limit minus eight minus one to one करेंगे या माइनस ए टू ए करेंगे, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार लिमिट चेंज करके पूछ लेता है। सिंपल सा है, कुछ नहीं करना, थोड़ा सा तो इंटीग्रेशन था। इसमें देखो गड़बड़ कहाँ होती है वो बता देता हूँ। प्लस माइनस में शत प्रतिशत नहीं, 99% अपने के गलती होने की चांस रहता है। किसमें, प्लस माइनस में। देखो प्लस थ्री बाई एट या माइनस थ्री बाई एट आएगा एक ही, क्योंकि दोनों अपने पास ऑप्शन में है। ऑप्शन पढ़ लोगे ना तो आपको यह पता लग जाएगा कि भाई साहब प्लस माइनस का खेल है, plus three by eight minus three by eight.
Plus half minus half, this means जो भी निकालो आप शुरू से ही चौकन्ने हो जाना किसमें, प्लस माइनस के खेल में। मैंने बाहर क्यों लिया माइनस, क्योंकि अंदर रहता ना माइनस तो थोड़ा गलती होने का चांस रहता जब हम इसकी लिमिट लगाते तो, है ना, इसलिए हमने इस माइनस को बाहर ले लिया ताकि कोई कैलकुलेशन मिस्टेक न हो, राइट। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर 55 है जो टेलीग्राम चैनल पे पड़ा है। ये क्वेश्चन नंबर 111 जो पेपर अपने टेलीग्राम चैनल पे पड़ा है गुड्डू कुमार वाला, राइट। अब देखो दोनों ही क्वेश्चन सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन है। अरे ये जो जो इन क्वेश्चन को नहीं कर सकता ना उस वाले कुछ नहीं आता, ये समझ लेना। अगर आपको भी देख लो, अगर आप ये क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हो ना तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। कुछ गड़बड़ क्या है, आपका बेसिक कंसेप्ट बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, साफ साफ है। इससे सिंपल क्वेश्चन मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा, पूरा पेपर उठाकर देख लो, इससे सिंपलेस्ट क्वेश्चन मिलेगा नहीं आपको, राइट। देखना क्या बोल रहा है, the value of this, simple सा गिवन है, इसका वैल्यू निकालो। ये क्या बोल रहा है, if z equal to this then इसका वैल्यू निकालो, क्या होगा। ठीक है, चलो देखते हूँ देखते हैं। क्वेश्चन पढ़ लिया, ऑप्शन पढ़ लिया, तो देखो देखने से क्या लगा, मोस्टली बच्चे क्या करते हैं, इसका करते हैं रेशनलाइजेशन। रेशनलाइजेशन मीन्स इसको प्लस माइनस, इसको जैसे वन प्लस थ्री आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे और कुछ जो अपना डिनोमिनेटर है वहाँ से क्या करेंगे, इसको जो अपना ए आयोटा है इसको हटाने की कोशिश करेंगे, राइट। उससे कुछ नहीं होगा, उसके अपना मामला टेढ़ा हो जाएगा, लंका लग जाएगी, कुछ नहीं होना, फेल हो जाओगे। तो क्या करोगे, आधा घंटा टाइम खा जाएगा आपका। कुछ जानना पहचाना चेहरा लग रहा है, क्या लग रहा है, वन और रूट थ्री आयोटा, इस टाइप से अपने कुछ देखा है। कहाँ देखा है, जब हम sorry cubic root of unity पढ़ते हैं, वन ओमेगा ओमेगा टू क्या लिखते हैं, minus one plus root three iota by two, क्या लिखते हैं इसको हम, ओमेगा लिखते हैं। ओमेगा टू क्या होता है, minus one minus root three iota by two. इसका मतलब कुछ तिकड़म लगा सकते हैं, क्या तिकड़म लगाएंगे देखना। यहाँ देखो माइनस वन नहीं है ना, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी कर दो, ऊपर कर दो तो minus one minus root three iota बन गया, नीचे भी कर दो डिनोमिनेटर में रूट थ्री आयोटा बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। अरे भाई यहाँ से माइनस से मल्टीप्लाई कर दूँ और यहाँ से कर दूँ माइनस से मल्टीप्लाई, नोमिनेटर और डिनोमिनेटर कोई फर्क नहीं पड़ना, अपना काम इजी हो जाएगा। क्यों, अपने को इस फॉर्म में ये मिल जाएगा। चलो सब कर दिया हमने, आपकी बात मान ली। फिर क्या करेंगे, minus one plus root three iota इतना मिल गया, बाई टू नहीं है तो क्या करेंगे, यहाँ बाई टू लगा देंगे, ये लो जी, और यहाँ भी by two, this by two this by two, two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। करने का मतलब क्या है, हमने क्या कर दिया, हमने कर दिया माइनस टू से नोमिनेटर में और माइनस टू से डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया। ये क्या बन गया, Minus one minus root three iota, ये वाला two by two minus one plus root three iota, ये वाला टू की power ten. This is nothing but minus one minus root three iota by two minus one this omega two, omega two this omega की पावर टेन, ओमेगा की पावर टेन। और हमें क्या पता है, अगर omega, if omega is cubic root of unity then we can say easily omega cube equal to one, omega cube equal to one, this means omega nine equal to one. Then ये क्या हो जाएगा, omega nine into omega this equal to क्या हो जाएगा अपने पास, ओमेगा, ये तो वन हो गया, ठीक है। अपने पास क्या है, what is omega, minus one plus root three iota by two, तो minus one plus root three iota by two, तो कंप्यूटर जी को बोलो ऑप्शन टू को लॉक कर दिया जाए। अब देखो अगर इसमें प्लस माइनस का हेरफेर हो गया तो मामला कुछ गड़बड़ हो सकता है, तो ध्यान से प्लस माइनस का भाई साहब बहुत विशेष ध्यान ध्यान रखना है इस टाइप के क्वेश्चन में। देखो माइनस प्लस माइनस प्लस का खेल, अरे मैथ है, मैथ में प्लस माइनस हो जाएगा, मतलब कुछ सब कुछ ही हो गया, प्लस का माइनस कर दिया, माइनस का प्लस कर दिया, राइट, तो पूरा मामला गड़बड़ हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। सिंपल सा कुछ नहीं करना, क्वेश्चन पढ़ पढ़ लिया आपने, क्वेश्चन पढ़ते ही दिमाग में आया कि यार ये one plus root three iota ये कुछ जाना पहचाना चेहरा लग रहा है। फिर दिमाग को पूछा भाई कौन सा चेहरा है ये, जाना पहचाना तो है, तो दिमाग ने बोला कि यार ये ओमेगा अगर cubic cubic root of unity हो तो इस टाइप से इसको लिखते हैं, मतलब एन के न प्रकार जोड़ तोड़ के इसको ओमेगा की फॉर्म में और ओमेगा टू की फॉर्म में लेकर आ सकते हैं, ताकि अपना काम इजी बन जाए, राइट। तो ले आए, देखो टू भी नहीं था माइनस भी नहीं था, तो माइनस टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया, सिंपल सा बात है, कर लिया तो इस सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया। अब आ गया आपके पास ओमेगा टेन, आपको पता होना चाहिए कि ओमेगा क्या है। ओमेगा क्या है, omega is nothing but cubic root of unity, right. तो omega cube equal to one, simple सा इसमें कुछ करना थोड़ी है, राइट, ठीक है ना। चलिए इसका काम हो गया सिंपल सा। आपको अगर यहाँ अगर यहाँ कुछ और कुछ मिल जाता आपको तो क्या करते, और कुछ इन द सेंस यहाँ प्लस माइनस कुछ गड़बड़ कर, करके मिल जाता तो क्या होता, माइनस में माइनस का मल्टीप्लाई और हो जाता, और माइनस वन की पावर चाहे टेन है तो वो कितनी हो प्लस ही हो जाता, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होता। और भी इस टाइप से कुछ भी पूछे आपको ध्यान रखना है कि किस, अगर इस टाइप का गिवन हो ना तो ओमेगा और ओमेगा टू ले आओ, इसे सोल्व कर दो, आराम से हो जाएगा। और यहाँ ओमेगा टेन आ गया तो घबराने की जरूरत नहीं, ओमेगा आएगा और हो जाएगा। अब देखो डिटो क्वेश्चन इसी टाइप का, अगर ये क्वेश्चन आपने कर दिया तो ये तो अब आप एक ऑटोमेटिक कर दोगे, एक के साथ एक फ्री है, मतलब फोकट का क्वेश्चन है। मैक्सिमम क्वेश्चन ये ये भी ट्वेंटी सेकंड का क्वेश्चन था और ये है टेन सेकंड का, और आपको टाइम कितना मिल रहा है, एक क्वेश्चन का एक मिनट मिल रहा है लगभग, राइट। इसका मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आपका टाइम सेविंग करते हैं। ये क्या है, ये टाइम सेवर आपके आपका समय बचाएंगे एग्जाम में।
Z equal to this है, ये 111 नंबर का क्वेश्चन है क्वेश्चन पेपर में। देन जेड की power four can be expressed as, ये देखो अगर कंटिन्यू आ जाएगा क्वेश्चन तो आप तो तुरंत लगा दोगे, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। तो इसलिए बोलते हैं एक बार जो आप स्पीड से लगाओगे ना क्वेश्चन, स्पीड से मतलब जो क्वेश्चन आ रहा है वो लगा दो, बाकी छोड़ दो, बाकी सेकंड राउंड में लगा देना, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके हो जाते हैं। देखना ये बोल रहा है दिस और अपने को इस फोर की वैल्यू पूछी है, तो क्या करोगे यार, वही वन भी देखा हुआ है, रूट थ्री आयोटा भी देखा हुआ है, कहाँ देखा, यहीं देखा, कहाँ, omega equal to minus one plus root three iota by two, omega equal to minus one minus root three iota by two. अपने को क्या चाहिए, यहाँ माइनस भी नहीं है, प्लस है दोनों जगह, तो क्या करेंगे, माइनस जेड लगा दो, minus z equal to minus one minus root three iota. अब मिल गया, किस में मिल गया, इसमें मिल गया। और ये क्या है, ये भाई साहब है टू ओमेगा टू, ठीक है, टू ओमेगा स्क्वायर। तो इसको क्या लिख दूं मैं, टू ओमेगा स्क्वायर। अपने को क्या चाहिए, जेड की पावर फोर, जेड की पावर फोर कर दो, टू ओमेगा टू की पावर फोर, ये बन गया जेड की पावर फोर इक्वल टू आठ नौ सोलह, omega four sixteen, omega four, omega cube equal to one, omega four equal to omega cube into omega, this equal to omega, omega sixteen into omega, what is omega, minus one plus root three iota by two, two से टू गया एट आ गया, तो minus eight plus eight root three iota, minus eight, ये बन रहा है ना। तो कंप्यूटर जी को बोलो ऑप्शन टू को लॉक कर दिया था। देखो सिंपल सा था, कुछ करना ही नहीं था। अपने को क्या लाना था, ये प्लस आएगा माइनस आएगा, एट तो सब में कॉमन है, तो ये इसको भागा देने वाला तो टेंशन ही छोड़ो आप। ये इतना आ गया ना ओमेगा, ओमेगा मीन्स देखो इस टाइप से यहाँ पर याद रखो इसको, omega omega two minus one plus root three iota, एक फर्स्ट टाइम प्लस आएगा, सेकंड टाइम माइनस आएगा। देखो पहले कौन आता है वन, फिर ओमेगा, फिर ओमेगा टू, याद रखने के लिए से ओमेगा की पावर जीरो, ओमेगा की पावर वन, ओमेगा टू, इस टाइप से आप याद रखने के लिए मान सकते हो। पहले प्लस आएगा फिर माइनस, बोलते हैं ना जोड़ बाकी, तो प्लस माइनस है ना <laughs> तो इस टाइप से आप इनको याद रख सकते हो। प्लस आएगा तो आप इसको ये लिख सकते हो, माइनस आएगा तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हो, और सिंपल सा कैलकुलेशन आपका हो ही जाएगा।
निकालना क्या है कि यहाँ प्लस आएगा माइनस आएगा, यहाँ प्लस आएगा और माइनस आएगा। इस अगर ये फाइंड आउट कर लिया आपने तो तुरंत काम हो जाएगा। सिंपल सा था, कुछ नहीं करना। ये कुछ जाना पहचाना चेहरा लगा, दिमाग तुरंत गया किस पे, ओमेगा और ओमेगा टू दोनों को पकड़ लिया, पकड़ के यहाँ ले आए। क्या किया, इसे कुछ मेल जोल कराया, इनसे इनसे कुछ मुलाकात हुई, तो मुलाकात हुई तो लगा कि भाई तू तेरे आगे माइनस लगा ले तो मैं तेरे से कुछ बातचीत कर सकता हूँ, तो इसने माइनस लगा लिया, इसने बातचीत शुरू की, यहाँ आ गई बातचीत। इसने बोला कि इसके पावर फोर लगा दो, तो इसने बोला लगा ले भाई अपना क्या जाता है, लगा लिया और अपना काम हो गया। सिंपल सा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next and simplest question, which of the following is not real part of an analytic function. अपने को पूछा है इनमें से कौन सा नहीं है, क्या नहीं है, रियल पार्ट नहीं है। किसका रियल पार्ट नहीं है, एक analytic function, right. This means अपने को बोला है अगर f of z, this means f of x plus iota y, ये है u of x y plus iota v of x y. अपने को पूछा है इनमें से ये you x वाई कौन सा नहीं हो सकता, कौन सा नहीं हो सकता, कैसे बताओगे भाई, ये भाई क्या करें इसका बताओ। कुछ हमने पढ़ा हुआ लग रहा है, क्या पढ़ा हुआ लग रहा है, ये रियल पार्ट, ये सब कुछ मतलब अपने को पढ़ा, हमने पढ़ा था अगर कोई फंक्शन क्या है एनालिटिक है तो वो क्या होगा, वो होगा अपना हार्मोनिक फंक्शन होगा, हार्मोनिक फंक्शन होगा। दिस मीन्स वो लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, सेटिस्फाई करेगा। This means del square u plus del square v ये equal to zero. This means this equal to zero, right, plus iota this, है ना, और this equal to zero. This means जो भी होगा, चाहे इमेजनरी पार्ट हो चाहे रियल पार्ट हो, चाहे यहाँ इमेजनरी पार्ट हो चाहे रियल पार्ट हो, दोनों को क्या करना पड़ेगा, लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। ठीक है, चलिए आ जाते हैं अपने वाले पे। देखो फर्स्ट को ले लो, ये क्या है, del two u by del x two plus del two u by del y two equal to zero. दो बार एक्स के रेस्पेक्ट में करो प्लस दो बार वाई के रेस्पेक्ट में करके जोड़ दो, क्या आएगा, दो बार एक्स के रेस्पेक्ट में किया तो माइनस, एक बार किया एक्स के रेस्पेक्ट में तो माइनस साइन एक्स, दोबारा से किया एक्स के रेस्पेक्ट में तो माइनस कॉस ऑफ एक्स, और ये वाई वाला कांस्टेंट की तरह पड़ा रहेगा।
प्लस दो बार वाई के रेस्पेक्ट में ये कांस्टेंट, एक बार किया साइन हाइपरबोलिक वाई, दोबारा से किया वापिस कोस हाइपरबोलिक वाई, तो ये आ गया कोस एक्स कोस हाइपरबोलिक, ये तो जीरो हो गया, ये तो जीरो हो गया, इसका मतलब सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब रियल पार्ट हो सकता है ना, तो इसको तो भगा दो, भगा दिया, सिंपल सा है। अब देखो <coughs> आप चाहो तो इनमें देख कर भी लगा सकते हो, जिसमें एक्स और वाई में सिमेट्री नहीं है ना, एक्स और वाई में सिमेट्री नहीं है, या सॉरी है, जिसमें एक्स और वाई में सिमेट्री है दोनों जगह क्या आएगा, प्लस सिंबल है, राइट। तो उस केस में आप डायरेक्ट भी डिस्कार्ड क्यों कर सकते हो, क्यों, अरे दो बार एक्स के रेस्पेक्ट में करोगे, दो बार वाई के रेस्पेक्ट में करोगे, सेम ही आएगा, एक्स के स्थान पे वाई हो जाएगा, तो मतलब ये प्लस है यहाँ, तो जीरो तो उस केस में नहीं बन सकता। आप देख लेना यहाँ, देखो सेकंड वाले में किया, एक्स के रेस्पेक्ट में किया पहले, तो क्या आया minus two x by one plus x square plus y square, ये क्या है, यह है del two u by, sorry sorry अभी नहीं है, अभी del u by del x है, इसका फिर से किया है बार एक्स के रेस्पेक्ट में, तो क्या आया, ये आया one plus x square plus y square का होल स्क्वायर, और ये माइनस टू एक्स का minus two one plus x square plus y square minus, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, plus two x two x, ये आपका आया four x square minus two, तो two x square minus y y square minus one, अपने पास ये आ गया, क्या आ गया टू, अरे बाबा four x square two x square हो गया ना, two x square minus two y square minus two आ गया, अपॉन दिस समथिंग आएगा। फिर फिर जब ये निकालेंगे, ये तो ये आ गया, ये निकालेंगे तो ये क्या आएगा, प्लस एक्स के स्थान पे वाई हो जाएगा, क्यों, केवल एक्स और वाई का में सिमेट्रिक है तो एक्स के स्थान पे वाई हो जाएगा, two y square minus two x square minus two by this, तो क्या होगा, इससे ये कैंसिल, ये इससे कैंसिल, ये इससे cancel, minus four by minus four by one plus x square plus y square का क्यूब, ये दोबारा से करेंगे ना तो इसका क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा यहाँ ना, ठीक है ना, दोबारा से करेंगे तो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये हो गया this not equal to zero, this means ये ये क्या है, लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, दिस मीन्स हार्मोनिक नहीं है, हार्मोनिक नहीं है तो इसका मतलब एनालिटिक का वो पार्ट नहीं हो सकता। क्यों, अगर एनालिटिक फंक्शन का रियल पार्ट होता तो वह क्या होता, हार्मोनिक फंक्शन का रियल पार्ट होता। दिस मीन्स उसको कॉम्प्लेक्स जो सॉरी लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करना उसकी मजबूरी होता, लेकिन ये तो नहीं कर रहा है इसको, इसका मतलब ये क्या है, रियल पार्ट नहीं हो सकता। अपने क्या पूछा है नोट, तो इसको कंप्यूटर जी को बोलो इसको लॉक कर दिया जाए।
इसमें देखो सब में क्या दिक्कत आ रही है, किसी में भी एक्स और वाई में सिमेट्रिक नहीं है। ये भी देखो एक्स वाई में सिमेट्रिक नहीं है, ये भी एक्स वाई में सिमेट्रिक नहीं है, तो रेस्ट ऑफ ऑल इसको सेटिस्फाई कर जाएंगे और ये क्या करेगा, इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा, राइट। तो इस प्रकार हमने फाइव क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर करने की अपने कोई ज़रूरत नहीं है, केवल लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बता सकते हो वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा। Thank you, thank you so much.